Hi friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत बढ़िया होंगे। तो आज जो ड्रेस डिज़ाइनिंग मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, ये एक लेफ्ट ओवर पीस से हम करेंगे। तो देखते हैं किस तरह का ये एक्सपेरिमेंट रहता है। अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक और कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। तो सबसे पहले ये देखिए, ये है साड़ी, बिल्कुल नॉर्मल सी साड़ी है, आपको कहीं भी तीन चार सौ की रेंज में ये मिल जाएगी। ऑनलाइन भी आप परचेज़ कर सकते हो। इसकी जो भी इंफॉर्मेशन है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। और ये देखिए, इस तरह का बहुत ही वाइब्रेंट सा कलर है इसका, येलो कलर है और वाइट कलर का इसमें प्रिंट हो रखा है। साड़ी की लेंथ नॉर्मल है 5.5 मीटर्स। फैब्रिक जो है बहुत ही बढ़िया है इसका। अगर आप चैनल पर नए हैं तो आपको मैं ये बता दूं, ये जो पीस है ना मेरे पास, ये एक अलग साड़ी थी, उसका मैंने रीयूज़ कर लिया हुआ है, उसका वीडियो भी मैंने अपलोड कर दिया है। तो ये जो है पल्लू है उस साड़ी का, तो इसका यूज़ मैं इस ड्रेस में करने वाली हूँ। और थ्री मीटर ये मैंने कॉटन की लाइनिंग ली है। एक्चुअली मैं कॉटन की ही लाइनिंग यूज़ करती हूँ। तो इसको हमने पहले वॉश कर लिया हुआ है और उसको आयरन कर लिया अच्छे से। अब सबसे पहले हमने ड्रेस का ये जो है यॉक पार्ट बनाना है, तो उसके लिए लेंथ जो है, मतलब तैयार लेंथ जो है यॉक पार्ट की, वो है फिफ्टीन इंचेस। तो मुझे यहाँ पे सिक्सटीन एंड हाफ इंचेस रखनी है इसकी लेंथ। और विड्थ हमें लेनी होती है जितनी भी हमारी वेस्ट है उसका फोर्थ पार्ट निकाल के उसमें टू इंच हमने ऐड कर लेना होता है। तो ये देखिए सिक्सटीन एंड हाफ इंचेस या फिर सिक्सटीन इंचेस भी रख सकते हैं अगर आपको बहुत ज़्यादा मार्जिन नहीं चाहिए होता है तो। ये मैंने कट कर लिया, लेंथ ले ली। साड़ी की विड्थ 44 इंचेस है, तो एक ही पीस से हमारी ये विड्थ और लेंथ कंप्लीट हो गई है। लेंथ रख ली हमने यहाँ पे जितनी हमें चाहिए और विड्थ भी आ गई है। तो दोनों पीस हमारे बैक और फ्रंट के यहीं से निकल जाएंगे। ये हमारी क्लोज साइड है और ये है ओपन साइड। सबसे पहले हम यहाँ पे लेते हैं शोल्डर्स। तो शोल्डर्स जो है फोर्टीन इंचेस हैं, फोर्टीन का हाफ होता है सेवन, तो सेवन इंचेस मैंने ये ले लिया और आर्म होल ले लिया सेवन एंड हाफ इंचेस। तो ये यहाँ पे हमने एक स्ट्रेट लाइन लगा ली। अब यहाँ पे आर्म होल की शेप दे दी, ये बैक आर्म होल की शेप है और इसी के साथ हम यहाँ पे ये फ्रंट आर्म होल की शेप भी दे देंगे। नेक की विड्थ ले ली थ्री इंचेस और यहाँ पे हमें शोल्डर्स डाउन करने होते हैं, तो हाफ इंच का शोल्डर डाउन करके हमने यहाँ पे एक लाइन लगा दी। अब यहाँ पे रखेंगे वेस्ट का फोर्थ पार्ट। जितना भी आपका वेस्ट है उसका फोर्थ पार्ट निकालेंगे और मार्क कर लेंगे और यहाँ पे one and half inch margin रख लेंगे। नीचे की तरफ यहाँ पे आ जाएगी कमर की मार्किंग, तो वो भी हमने फोर्थ पार्ट ही निकालना है और उसके आगे फिर से one and half inch margin रख लेना है। अभी मैं ये रफ ड्राफ्टिंग कर रही हूँ, लास्ट में जब हमारी ड्रेस कंप्लीट होने वाली होगी ना तो एक बार फिर से हम अच्छे से अपनी मेजरमेंट ले लेंगे यहाँ पे। अब ये देखिए, ये हमने इसकी अब cutting कर ली।
यॉक पार्ट के बैक और फ्रंट हमने दोनों पीस कट कर लिए हैं। अब ये देखिए, ये मैंने बैक वाला जो पार्ट है ना, इसको बाहर निकाल लिया और फ्रंट वाला जो पार्ट है इसको हमने जो आर्म होल की शेप दी थी वो भी मैंने ये cutting कर ली। अब चाहिए हमें ये पीस जिससे हमने डिज़ाइनिंग करनी है। तो ये देखिए, इसको मैंने फोर फोल्ड में रख लिया है, हाफ मीटर के आसपास ये पीस है। विड्थ इसकी कंप्लीट है जितनी साड़ी की थी। तो ये बैक वाला पीस मैंने इसके ऊपर इस तरह से रखा और अब इसकी मैंने cutting कर ली इस तरह से। ये भी हमारे पास दोनों पार्ट कट हो गए हैं, बैक का भी फ्रंट का भी। इस तरफ से ये क्लोज है तो मैंने इसको भी ओपन कर लिया। ये देखिए, ये इस तरह से मैं यूज़ करूँगी बैक के लिए ये दोनों पीसेस। इसमें मैं लाइनिंग नहीं लगा रही हूँ। तो सबसे पहले मैंने इसको फोल्ड कर लिया है। विड्थ रख ली मैंने नेक की थ्री इंचेस और लेंथ ले ली सेवन इंचेस। यहाँ पे हम एक बॉक्स बना के राउंड शेप का नेक बनाएंगे बैक के लिए। अब इसको ऐसे टर्न करके ना, ये देखिए टैप करना है और ये दूसरी तरफ भी ट्रेस हो गया। अब इसको मैं थोड़ा सा डार्क कर लूँगी। ये लिया हमने दूसरा पीस और इसकी राइट साइड ऊपर की तरफ को रखी है और ये जो येलो पीस है इसकी राइट साइड नीचे की तरफ को रखी है। दोनों को फेस टू फेस करके हमने इस तरह से सिलाई लगा देनी है। सिलाई भी मैंने लगा ली है। अब हाफ इंच का मार्जिन छोड़ के हम जिस तरह से नेक की cutting करते हैं ना, सेम वैसे ही ये कर दी मैंने। और अब इसको हम इस तरह से टर्न करेंगे तो ये हमारा बैक वाला जो पीस है वो कंप्लीट हो गया है। बैक पीस में मैंने लाइनिंग नहीं लगाई थी, लेकिन फ्रंट में लाइनिंग लगानी पड़ेगी हमें। तो इसको मैंने ये लाइनिंग को फोल्ड किया और इसके ऊपर रखा फ्रंट वाला पार्ट और ये cutting कर ली इसकी। ये ली हमने लाइनिंग, अब इसके ऊपर रखा ये वाला फैब्रिक। अब सेम जैसे मैंने बैक वाला पीस बनाया था ना, सेम वैसे ही बना लिया इसका भी। ये देखिए, ये मैंने नेक लाइन बना ली है इसकी। और अब ये तीसरी लेयर है तो ये मैंने राइट साइड जो इसकी अंदर की तरफ को रखी है और विड्थ हम ले लेंगे यहाँ पे नेक की थ्री इंचेस, लेंथ ले लेंगे नाइन टेन इलेवन तक जितनी भी आप लेना चाहते हो डीप कर सकते हो यहाँ पे। और यहाँ पे मैं विड्थ ले रही हूँ फोर इंचेस। यहाँ पे बहुत ही अच्छी शेप आएगी अगर हम यहाँ पे फोर इंच लेंगे। ऊपर की तरफ ये देखिए थ्री है, तो इन दोनों पॉइंट्स को आपस में मिला देंगे।
इतना काम हमारा हो गया है। अब हमने बॉटम पार्ट की cutting करनी है, तो उसके लिए देखिए साड़ी के जो दोनों एंड्स हैं ना उनको मैंने इकट्ठा करके इस तरह से रखा और ये बना दिया इसका ट्रायंगल। इस तरह से अच्छे से हमने बिछा लेना है इसको। जो क्लोज साइड है वो मेरी तरफ को है, ओपन साइड ऑपोजिट में है। तो अब हमने यहाँ पे अम्ब्रेला शेप में बॉटम की cutting करनी है। अब ये लिया मैंने बैक वाला पार्ट और इसको इस तरह से रख लिया, मतलब ये देखिए यहाँ से ना ये बिल्कुल बराबर आने चाहिए दोनों पीसेस, ये ऐसे। इसको देख लेते हैं ये कितना है, तो ये 11 इंचेस आ रहा है डबल करके। अब हमारा ये जो शेप देंगे ना हम यहाँ पे, तो 11 इंचेस ही आनी चाहिए। तो अब ऊपर कॉर्नर पे मैंने टेप रख के इसी के बराबर में ये सारे पॉइंट्स लगा दिए। जितना ये पहले वाला पॉइंट आया था ना उसके बराबर मैंने ये पॉइंट्स लगा दिए। तो अभी ये 10 इंचेस आ रहा है, तो हमें चाहिए ये 11 इंचेस। तो मैंने थोड़ा सा नीचे की तरफ को करके यहाँ मार्किंग कर ली। अब ये हो गया 11 इंचेस। तो इसके ऊपर अब हमने cutting कर लेनी है। जैसे हमने स्ट्रेट रखा था वैसे cutting नहीं करनी है, बिल्कुल भी सही शेप नहीं आएगी ड्रेस की। तो ये हमें यहाँ पे राउंड शेप में ही चाहिए। लेंथ लेने के लिए अब फिर से मैं ये पीस यहाँ पे रख लेती हूँ और ये लेंथ यहाँ पे हमारा पॉइंट आ रहा है, ये देखिए यहाँ पे 40 इंचेस पे ये हमारी मार्किंग आई है। अब हमने 40 इंचेस पे ही ये मार्किंग कर लेनी है इस तरह से। वैसे ये 39 इंचेस पे आ रहा है, लेकिन 1 इंच मैंने मार्जिन रख लिया है। कई बार जो है ना ये cutting आगे मतलब ऊपर नीचे हो जाती है। आप अम्ब्रेला शेप में कोई भी ड्रेस कट करते हो ना तो उसमें जितना भी संभाल के आप cutting करेंगे थोड़ा बहुत कपड़ा जो है ऊपर नीचे होता ही है। तो यहाँ पे मैंने जो है 1 इंच मार्जिन ले लिया है कि अगर cutting करनी पड़ती है तो कोई बात नहीं, वहाँ से हमारा जो है मार्जिन रहेगा। ऊपर की तरफ से भी टेप को धीरे धीरे खिसकाते जाएंगे और नीचे की तरफ से भी, और 40 इंचेस पे ये मैंने पूरी मार्किंग कर ली है। अब इन पॉइंट्स को आपस में मिला के हम इसकी cutting कर लेंगे। दो साइड हमारे यहाँ पे जो है जॉइंट्स लगेंगे। तो ये हमने फैब्रिक इसी तरह से बस उठा के पलट के यहाँ पे रख देना है। तो बहुत ही अच्छे से यहाँ पे हमारी ये cutting हो जाती है। इस तरह से मैंने शेप दी और यहाँ पे cutting कर ली। तो ये जॉइंट्स हमारे यहाँ पे जब लग जाएंगे तो ये बहुत ही अच्छा घेर हमारा बन के आएगा।
ये जो पीसेस हैं ये यहाँ पे ही मैंने पिनअप कर लिए हैं, तो इजी रहता है जब हम सिलाई करते हैं तो। ये देखिए बिल्कुल ग्यारह इंच आया है, ये बिल्कुल बराबर आया है जितना हमें चाहिए। लाइनिंग कट करने के लिए मैं यहाँ पे टू मीटर फैब्रिक जो है ना अब सेपरेट कर रही हूँ सबसे पहले। तो ये टू मीटर का फैब्रिक मैंने ले लिया है। अब ऊपर की तरफ ये हमने कमर रखनी है यहाँ पे, तो अलेवन इंचेस हमें कमर चाहिए, लेकिन यहाँ पे मैं टू इंच जो है एक्स्ट्रा ले रही हूँ क्योंकि मेन फैब्रिक हमारा अम्ब्रेला शेप में कट हुआ है तो वो अपने आप ही बढ़ जाता है, लेकिन हमें यहाँ पे एक्स्ट्रा लेना पड़ेगा। तो ऑपोजिट साइड में भी मैंने यहाँ थर्टीन इंचेस पे ही मार्किंग कर ली। अब इन दोनों पॉइंट्स को आपस में इस तरह से मिला देंगे। दो साइड से ये क्लोज आएगा तो इसकी भी हमें cutting करनी होगी। दोनों पीसेस को इस तरह से रख के ये जो कॉर्नर आए हैं इनको अब हमने कट कर लेना है। यहाँ पे राउंड शेप दे देंगे हम इस तरह से। दोनों पीसेस के सेंटर में सिलाई लगा के इस तरह से इन लाइनिंग के पीसेस को अटैच कर लेंगे। ये लाइनिंग मैंने अटैच कर ली है आपस में। ये देखिए दोनों पीसेस अटैच करके ये राउंड शेप में नीचे की तरफ से आ गया और काफ़ी अच्छा घेर मिल जाता है इस तरह से भी, और लाइनिंग जो है बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होती है। दूसरा पीस ये रहा। अब हमने जो मेन फैब्रिक है इसमें जो जॉइंट्स आए थे ना वो हम अटैच कर लेंगे। ये देखिए ये मैंने पिनअप किया हुआ था, इसको निकाला, एक पीस यहाँ पे अटैच कर लेंगे और दूसरा पीस दूसरी तरफ अटैच कर देंगे। ये ऐसे रख के यहाँ सिलाई लगा दूंगी मैं। ये भी हो गया, ये जॉइंट्स मैंने लगा लिए हैं। अब थोड़ा सा जो ना इस घेर को हमने एक बराबर करने के लिए इस तरह से यहाँ से ऊपर की तरफ से एक बराबर करना है और ऐसे नीचे की तरफ को फैलाना है, और जो भी एक्स्ट्रा जाता है ना उसकी हमने cutting कर लेनी है। तो ये बिल्कुल एक बराबर आएगा बॉटम से ना, नहीं तो ऊपर नीचे होता है कपड़ा, कहीं ज़मीन पे लगता है और कहीं ऊपर रह जाता है। तो इस तरह से आप cutting कर लेंगे तो वो चीज़ नहीं होगी। दूसरे पीस में भी मैंने ऐसे ही कर लिया। अगर आप लाइनिंग लगाते हो ना अम्ब्रेला शेप में ही, तो उसमें भी आपको ऐसे ही करना है। तो अब ये देखिए ये जो दोनों पार्ट्स हैं ना इनको आपस में हम अटैच कर लेंगे। तो उसका सेंटर तो है, उसमें सिलाई लगी है सेंटर में, इसका भी सेंटर निकाल लेंगे और इस तरह से हमने इसको स्टिच करना है। जो भी एक्स्ट्रा होगा वो बाहर की तरफ को निकल जाएगा। हमें इसको सेंटर से जो है stitching करनी स्टार्ट करनी है।
ये देखिए, ये मैंने दोनों पॉइंट्स जो है सेंटर वाले मिलाए, एक तरफ से सिलाई लगाना स्टार्ट कर दिया। ये सिलाई मैं एक एंड तक ले जाऊंगी, उसके बाद फिर दोबारा सेंटर से स्टार्ट करके दूसरे एंड तक लेके जाऊंगी। बॉटम पार्ट हमने रेडी कर लिया है, लेकिन अब हम पहले स्लीव्स कट करेंगे, उसके बाद आगे की जो ड्रेस है वो स्टिच करेंगे। तो सबसे पहले जो ये फैब्रिक बच गया ना साड़ी का, उसको मैंने ये देखिए एक सिंगल ट्रायंगल बना दिया उसका। जैसे हमने बॉटम पार्ट के लिए ट्रायंगल बनाया था ना, सेम वैसे ही है, लेकिन ये सिंगल में है, वो हमने डबल में बनाया था। अब सिंगल इस तरह से करके अच्छे से इसको बिछा लिया। अब हमने इसको डबल करना है। ये कर लिया मैंने डबल। अब ये देखिए यहाँ पे बॉटम स्लीव्स की जो बॉटम है फोर एंड हाफ इंचेस रख ली मैंने। लेंथ जितनी भी आप रखना चाहते हो उतनी रख लें। मैं ट्वेंटी वन इंचेस रखूँगी, लेकिन यहाँ पे मैं ट्वेंटी टू इंचेस पे cutting करूँगी। तो ये देखिए यहाँ पे हम एक स्ट्रेट लाइन लगा लेंगे इस तरह से। इसके बाद तीन इंच जो है हम नीचे की तरफ को लेंगे। जैसे हम आर्म होल की शेप देते हैं ना नॉर्मल स्लीव्स में, सेम वैसे ही आगे सारा प्रोसीजर। तो ये मैंने थ्री इंच पे एक स्ट्रेट लाइन लगा ली। अब हमने यहाँ पे आर्म होल की शेप देनी है। तो आर्म होल की शेप देने के लिए सेम वही मेथड दिए देखिए, अब वेस्ट का फोर्थ पार्ट निकाल के उसमें से हाफ इंच कम कर देंगे। तो ये मैंने कर लिया। अब यहाँ पे इस तरह से शेप दे देंगे आर्म होल की। टू एंड हाफ इंच से हम ये शेप देना स्टार्ट करते हैं। वन एंड हाफ इंच यहाँ पे मार्जिन ले लिया और नीचे की तरफ मार्जिन मैंने पहले ही ले लिया है। वैसे ये जो मोरी है वो थ्री एंड हाफ इंचज़ है, तो मैंने वन इंच यहाँ पे मार्जिन ले लिया है। ये सिलाई के लिए मार्किंग आ गई। अब इसकी हम cutting कर लेते हैं। फ्रंट आर्म होल की शेप देने के लिए स्लीव्स को या तो राइट साइड से या फिर रॉन्ग साइड से मिला के रखना होता है और इस तरह से फिर हम शेप दे देते हैं। ये होगी हमारी स्लीव्स। बहुत ही कंफर्टेबल स्लीव्स रहती हैं ये भी। स्लीव्स की बॉटम में भी इसी फैब्रिक से मैं यहाँ पे बॉर्डर बनाऊंगी, लेकिन वो आगे चल के देखते हैं। अभी यहाँ पे ये जो फ्रंट वाला थर्ड लेयर है ना, उसकी मैं नेक पे स्ट्रिप अटैच कर रही हूँ। ये देखिए यहाँ पे मैंने एक स्ट्रिप कट की हुई है रेबदार और बस ऐसे ही इसके ऊपर मैंने ये अटैच कर दी। इसको अभी फोल्ड नहीं करना है, उससे पहले ऐसे फोल्ड करके इसको यहाँ से।
सेंटर से कट कर दिया मैंने। अब ये दो पार्ट हो गए इसके। इसमें लगानी है हमने गोटा पट्टी। ट्रायंगल शेप में जो एक गोटा होता है ना, वो यहाँ पे मैं लगा रही हूँ किनारी। तो ये देखिए इस तरह से हमने इसको रखना है और नीचे की तरफ को गोटा जो है अटैच कर देना है। बहुत ही धीरे धीरे ये लगेगा, थोड़ा थोड़ा फैब्रिक लेके, थोड़ा सा गोटा लेके हमने इसको स्टिच करना है, दोबारा फिर से इसको अरेंज करना है, फिर से स्टिच करना है, तो ताकि इसमें जो है ना झोल वगैरह ना आए और शेप जो है सही बनी रहे। ना तो यहाँ पे गोटे को खींचना है ना कपड़े को खींचना है, बड़े आराम से यहाँ पे सिलाई लगानी है ताकि इसकी जो शेप है बिगड़े ना। कॉर्नर पे आके अब ये देखिए यहाँ पे हमें इस कपड़े को फोल्ड करना है, हल्का हल्का फोल्ड करके तब हमने यहाँ पे गोटा लगाना है। ऊपर की तरफ जो नेक है ना उसमें हमें फोल्ड करने की ज़रूरत नहीं थी, लेकिन नीचे की तरफ यहाँ फोल्ड करना पड़ेगा। अब दूसरी साइड से जो है नीचे की तरफ से हमने गोटा लगाना स्टार्ट करना है। अब ये देखिए यहाँ पे मैंने एक स्ट्रिप ली है, लेंथ है इसकी सेवन इंचेस और विड्थ है थ्री इंचेस। अब इसको ऐसे मैंने फोल्ड किया और यहाँ से सिलाई लगाना स्टार्ट करके ये देखिए इसको हमने क्लोज करना है। बेसिकली तीन साइड से ये क्लोज हो जाएगा और एक साइड से ओपन रहेगा। वहाँ पे हम किसी चीज़ की हेल्प से इसको ये देखिए ऐसे टर्न कर लेंगे और राइट साइड को इस तरह से निकाल के इसके कॉर्नर वगैरह अच्छे से निकाल के हमने इस स्ट्रिप को अब अटैच करना है यहाँ पे। तो ये देखिए ये एक साइड से पहले हमने ये स्टिच करना स्टार्ट किया। इस स्ट्रिप के साथ हमने इन दोनों पीसेस को मतलब जोड़ना है। अब ये दूसरा पीस भी हमने स्टिच कर दिया। ये देखिए इस तरह से ये आएगा। फ्रंट पीस के साथ अब हमने ये थर्ड वाली लेयर भी इस तरह से अटैच कर देनी है। यहाँ पे सिलाई लगा देनी है और नीचे की तरफ भी ऐसे सिलाई लगा देंगे। ये योक पार्ट के जो दोनों पार्ट है ना, इनको ऐसे फोल्ड करके हम यहाँ पे cutting कर लेंगे। वन इंच के आसपास मैंने यहाँ से कट कर दिया है, झोल नहीं आएगा, इससे बहुत अच्छी शेप आती है कमर के पास भी। अब ये देखिए इन दोनों पीसेस को हम अटैच कर देंगे इस तरह से। ये रहा बैक वाला पार्ट, इसको भी ये देखिए सेंटर निकाला इसका और यहाँ से स्टिच करना स्टार्ट करेंगे, दोनों तरफ को सिलाई लगा देंगे। ये बैक वाला पार्ट मैंने रेडी कर लिया है। साइड में जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है ना, इसको भी कट कर लेते हैं।
फ्रंट वाले पार्ट को भी मैंने इसी तरह से कट कर लिया है। ये रहा फ्रंट वाला पार्ट। अब इन दोनों को आपस में शोल्डर लाइन से स्टिच कर लेंगे। स्लीव्स में मैंने बॉर्डर अटैच करना है तो उसके लिए सबसे इजी मेथड है। ये देखिए मैंने जो स्लीव्स की रॉन्ग साइड है वो ऊपर की तरफ को रखी है और गोटा रखा है इस तरह से, गोटे की राइट साइड ऊपर की तरफ को रखी है और ट्रायंगल जो वो अंदर की तरफ को है। स्टिच कर लिया। उसके बाद ये मैंने बॉर्डर लिया तो बॉर्डर की जो रॉन्ग साइड है वो मैंने ऊपर की तरफ को रखी है। सिलाई लगाने के बाद इसको मैंने टर्न कर लिया और इसके अंदर फिर से गोटा रख के सिलाई लगा दी। शोल्डर लाइन से मैंने इन दोनों पीसेस को अटैच कर लिया। उसके बाद ये देखिए बॉर्डर अटैच करने के बाद स्लीव्स भी अटैच कर दी हैं। बॉर्डर भी कितने प्यारे लग रहे हैं इसके। बैक साइड से इस तरह से आया है। और अब हमने साइड की सिलाइयाँ लगानी हैं तो उसके लिए इसको हम जैसे टर्न करेंगे रॉन्ग साइड में इसकी ऊपर की तरफ को करके अच्छे से मार्किंग कर लूँगी फिटिंग की, ताकि अच्छे से फिटिंग आए। सबसे पहले यहाँ पे वेस्ट का फोर्थ पार्ट निकाल के उसमें से हाफ इंच कम करके मैंने मार्क कर लिया। यहाँ पे हाफ इंच कम करके रखेंगे तो फिटिंग अच्छी आएगी। अब यहाँ पे मैंने फुल बस्ट ली है, आ, मतलब ये जो पॉइंट मैंने लगाया ना ये अलेवन इंचेस पे लगाया है। ये देखिए मैंने आइडिया से लगाया था, मैं आपको दिखा देती हूँ। अलेवन इंचेस पे ये मैंने मार्क लगाया। अब यहाँ से फुल बस्ट रखेंगे हम फोर्टी की, जो फोर्थ पार्ट होता है वो टेन होता है, टेन इंचेस रख लिया। अब यहाँ पे जितनी भी कमर है उसका फोर्थ पार्ट निकाल लेंगे, वो भी मैंने यहाँ पे मार्क कर लिया। अब नीचे की तरफ को हल्की सी शेप दे देंगे और ये ऊपर की तरफ को शेप दे दी। कमर से नीचे की तरफ को इस तरह से शेप दे देंगे। इसको ऐसे उठाया, अंदर की तरफ को फोल्ड करके ये जो मार्क है इसको ट्रेस कर देंगे। इस तरह से दोनों तरफ मार्किंग हो गई है। अब इसकी मैंने फिटिंग भी दे दी, मतलब मैंने पूरी सिलाई लगा दी है नीचे तक। लाइनिंग और जो मेन फैब्रिक है इसको इकट्ठा मैंने स्टिच कर दिया है। फाइव इंचेस के आसपास ये मैंने नीचे की तरफ छोड़ दिया क्योंकि अभी हमने यहाँ पे जो है पीको करनी है। पीको भी कर सकते हैं या फिर आप फोल्ड भी लगा सकते हो। मैं इसमें पीको करने वाली हूँ, जो लाइनिंग है उसमें भी मैं पीको ही करूँगी। सारा काम करने के बाद अब ये फैब्रिक हमारे पास बच गया तो इससे मैं बनाऊंगी टैसल्स। डोरी मैंने बना ली हुई है और इसके मैं डिफरेंट साइज़ के टैसल्स बनाऊंगी। जितने जितने बड़े पीसेस हैं ना उस हिसाब से यहाँ पे टैसल्स बन जाएंगे। तो ये पीस मैंने जो है ऊपर राइट साइड की तरफ को रखा है, ऊपर लगा दिया ये गोटा, यहाँ पे मैं ये स्टिच कर दूंगी। stitching करने के बाद इसको मैंने फोल्ड किया और ये देखिए ऐसे करके जो एक्स्ट्रा पीस है, मतलब एक्स्ट्रा जो फैब्रिक है इसको मैं कट कर लूँगी। ये डोरी ऐसे रखी अंदर और यहाँ पे लगा देंगे सिलाई।
इसी तरह से मैंने सारे टैसल्स बना के डोरी में अटैच कर लिए हैं। ये देखिए इस तरह से अब इस डोरी को यहाँ मैं स्टिच करने वाली हूँ। तो ये जो डोरी है ना, आप जैसे भी चाहें आप स्टिच कर सकते हैं यहाँ पे। तो यहाँ मैंने दो तीन सिलाई लगा के इसको अच्छे से पक्का कर लेना है। ये हो गया। अब इसको हम यहाँ पे ऐसे करके टाई कर सकते हैं। बॉटम इसका काफ़ी प्लेन लग रहा था, अभी काफ़ी कलरफुल लग रहा है। तो ये देखिए ये हमारी kurti कंप्लीट हो चुकी है। स्लीव्स भी बहुत ही अच्छी बनी है, घेर बहुत अच्छा आया है। साड़ी में से जो फैब्रिक बचा उससे मैंने दुपट्टा बना दिया है। ये कलरफुल फैब्रिक जो है ना, इसका मैंने एक एक पीस यूज़ कर लिया है, बिल्कुल भी इसका फैब्रिक बचा नहीं है। स्लीव्स इसकी बहुत ही कंफर्टेबल बनी है। अगर आप अम्ब्रेला शेप में cutting करेंगे तो मतलब आप अगर स्किन टाइट भी बनाते हैं ना स्लीव्स तो भी कंफर्टेबल रहेंगी। नीचे की तरफ मैंने इसमें पीको कर दिया है, जो लाइनिंग है इसकी उसमें भी मैंने पीको ही किया है। ड्रेस का फ्लेयर भी काफ़ी आ गया है और पीको करने के बाद ड्रेस का जो लुक है बिल्कुल ही चेंज हो गया है। ये देखिए बहुत ही अच्छी फिनिशिंग से ये पीको हुई है और बैक साइड से ड्रेस इस तरह से बनी है। ये ड्रेस कंप्लीट होने के बाद जो भी मेरे पास फैब्रिक बचा उसकी मैंने पीको कर दिया है। ये देखिए इस तरह से ये दुपट्टे की शेप है। इस तरफ से ये पूरा कंप्लीट पीस है साड़ी का। और उससे आगे ये देखिए यहाँ से मैंने स्लीव्स निकाली थी तो इस तरह की शेप आई है। यहाँ पे भी मैंने पीको कर दिया और टैसल्स लगा दिए। तो अगर हमें दुपट्टा यूज़ ना करना हो तो इसको भी हम यूज़ कर सकते हैं किसी भी ड्रेस में। तब तक हम इसे एज ए दुपट्टा यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए तो चलिए फ्रेंड्स, कमेंट करके बता दीजिए ये ड्रेस आपको कैसी लगी। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.